Hello guys, very very good evening आप सभी को। मैं प्रियल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने इस Channel पे priyal maam reasoning के अंदर। अगर आप नए हैं, पहली बार जुड़े, Subscribe करें हमारे इस Channel को, लाइक कीजिएगा और शेयर का बटन दबा दीजिएगा। आज मैं एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेके आई हूँ, एक बहुत ही बड़ी खबर जो अभी कुछ दिन पहले अखबार में निकली थी कि UP लेखपाल की भर्ती पर क्या काम किया जा रहा है और क्या होगी कि UP लेखपाल की भर्ती। जिसके बाद काफी बच्चों के क्वेश्चन आने लग गए कि मैम क्या सच में UP लेखपाल की भर्ती निकलेगी, क्या सच में एग्जाम होगा, क्या एग्जाम इस साल हो पाएगा नहीं हो पाएगा। इन सब के बारे में आज मैं चर्चा करने वाली हूँ और आपको सारी की सारी फैक्ट्स बातें बताने वाली हूँ कि क्या सच में क्या अखबार में निकला था और क्या हकीकत है, वो बात करने वाले हैं। तो सबसे बड़ी बात यही है कि आप सभी ने कुछ दिन पहले, दो दिन के अराउंड, एक से दो दिन पहले देखा होगा कि UP लेखपाल की भर्ती के बारे में अखबार निकला था, कि अखबार में निकला था कि जल्द ही इसकी प्रक्रिया शुरू होगी। तो बिल्कुल सही बातें हैं ये। 2017 से लेकर 2017 से लेकर 2020 तक इतने टाइम के बीच में जितने भी पद जो हैं इसमें खाली हैं, जितने भी पद खाली हुए हैं इनके बीच में, उन सभी पदों को इस बार भरा जाएगा, ऐसी खबर निकली है। UP ट्रिपल एस सी के ऊपर, UP ट्रिपल एस सी जो डिपार्टमेंट है उससे बोला गया है कि आप इन पदों को 2017 से लेकर 2020 तक इतने पद खाली उन सभी पदों को भरा जाए। तो बात ये सामने आई है कि इनके पास एक प्रेशर आया है कि अब इनको पदों को भरने को एक जिम्मेदारी सौंपी गई है। तो इससे ये बात कन्फर्म हो जाती है कि भाई इस साल हमें UP लेखपाल की भर्ती को भरना है। तो ये तो थी अखबार की हकीकत, अखबार में ये बात आई थी। तो क्या आने वाली है सच में? बिल्कुल आने वाली है। अराउंड आप मान के चलिए यहाँ पे ये बिल्कुल सही बात है, इनको बोला गया है कि इतनी वैकेंसी इनको भरना है, तो ये जो वैकेंसी आने वाली बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल हाँ आएगी ये। हाँ ये वैकेंसी इस साल ही एग्जाम होने वाला है और इसी बार ये भर्ती भरी जाएगी। तीसरी बात बच्चों के मन में ये आती है कि एग्जाम कब होगा। भर्तियां तो बहुत आती रही, बहुत आई है भर्तियां, बहुत चली गई भर्तियां, लेकिन क्या सच में एग्जाम कब होने वाला है? तो ऐसा वहां से हमें पता चला है कि एग्जाम जो होगा वो अराउंड अक्टूबर नवंबर में होने वाला है। अक्टूबर नवंबर में एग्जाम होने वाला है। उस खबर के अकॉर्डिंग एग्जाम अक्टूबर नवंबर में होगा, ऐसा पता चला है। तो अराउंड अभी भी आपके पास थ्री मंथ्स है, जुलाई तो निकल चुका है, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, अक्टूबर नवंबर में एग्जाम हो जाएगा। अगली बात जो बच्चों के मन में आती है कि भाई वैकेंसी कितनी निकलेगी, क्या सच में काफी पद हैं खाली या नहीं भी है? तो वैकेंसी की बात करें, हमने उनसे बात करके ये पता चला है हम लोग को कि वहां पे अराउंड 25 से तीस हजार पद खाली हैं, 25 से तीस हजार पद खाली हैं। लेकिन अभी जो भर्ती निकाली जाएगी वो कितने लोगों की निकाली जाएगी? अराउंड आठ हजार भर्तियां, पहले वो लोग आठ हज़ार लोगों की भर्तियों को करेंगे, उसके बाद बाकी जो बच जाएँगी भर्ती वो की जाएगी। तो बात ये फैक्ट है कि UP लेखपाल की भर्ती बिल्कुल जल्द ही आने वाली है और भर्तियाँ भी आठ, एक दो भी नहीं, आठ हज़ार भर्तियाँ आएँगी। बहुत ही बड़ी भर्तियाँ हैं अगर आप देखेंगे इन चीज़ को तो। और तीसरी बात ये, एग्ज़ाम बहुत जल्दी होगा, उनके ऊपर प्रेशर है कि एग्ज़ाम को उसको इस साल ही कंडक्ट करवा के फिनिश करना है, मतलब नेक्स्ट सेशन में तो उनको ज्वाइनिंग मिल जानी चाहिए, ऐसा उनके ऊपर प्रेशर आया हुआ है। तो बात ये, इस साल एग्जाम होगा, नेक्स्ट ईयर तो ज्वाइनिंग आ जाएगी और एग्जाम होना तय है, ऐसा हमें अभी तक उनकी बातों से पता चला है। तो ये थी पूरी न्यूज़। तो अगर आपको तैयारी करनी है तो फॉर्म आने का इंतजार मत कीजिए, आज से तैयारी शुरू कीजिए, क्योंकि फॉर्म आने के बाद तैयारी शुरुआत नहीं होती। फॉर्म तो तब भरा जाता है जब आपकी तैयारी पूरी हो चुकी होती है। ये बहुत बड़ा फैक्ट है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, फॉर्म आने के बाद तैयारी शुरू कर, नहीं, जो अच्छा स्टूडेंट होगा वो फॉर्म आने तक तो तैयारी अपनी पूरी कर लेगा, फॉर्म आने के बाद तो केवल रिवीजन करेगा। ये बात ध्यान रखना। तैयारी अपने स्टार्ट कर दीजिए अभी से ही, आज से ही, जिससे कि आपको एक अच्छा स्कोर है कि आपको पता है कट ऑफ वैसे ही बहुत इस समय हाई जा रही है, कट ऑफ हाई जाएगी और काफ़ी सारा कुछ पढ़ने के लिए भी, तो पढ़िए, अपने प्रॉपर डायरेक्शन में पढ़िए। तो जितने भी न्यूज़ है, अगर कुछ भी फेरबदल होता है न्यूज़ के अंदर, आपको प्रॉपर अपडेट मिलती रहेगी। तो अगर आप नए थे, पहली बार जुड़े थे, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो भी अपडेटेड न्यूज़ है वो आपको रेगुलरली मिलती रहे। Take care, thank you, bye bye.